आप तुहिन सिन्हा यहीं से उठाइए, चलिए बताइए। आप हिंदू हिंदू करते रहते हैं, अब सुरेंद्र राजपूत हिंदुओं के बारे में ही सवाल उठा रहे हैं। आपने क्या किया हिंदुओं के लिए? सिर्फ हिंदुओं को डराया मुसलमानों के प्रति, मुसल-, मुस्लिम आ जाएगा, बढ़ जाएगा, बहुसंख्यक हो जाएगा, और किया क्या है आपने? और आप Congress को Urban Naxal देशद्रोही कहते हैं। बोलिए।
मानक जी, आपको, सभी पैनलिस्ट को, सभी दर्शकों को दशहरा की हार्दिक शुभकामनाएँ। देखिए, आज बहुत बारीकी से अगर आप, आपने स्पीच सुना हो श्रद्धेय mohan bhagwat जी का, एक घंटे से ऊपर के स्पीच में कहीं एक बार भी मुसलमान, मतलब मुसलमानों के विरुद्ध भड़काना तो दूर की बात है, मुसलमान तक का जिक्र तब शायद नहीं आया था। मैं आपको बता रहा हूं Congress की प्रॉब्लम क्या है rss के साथ। rss हिंदू समाज को संगठित करना चाहता है क्योंकि rss मानती है कि हिंदू समाज जो कि बहुसंख्यक समाज है, जब तक संगठित नहीं होगा तब तक देश जो है संगठित नहीं हो सकता। और यह बिल्कुल सही है, जो प्राथमिक दायित्व है एक देश को जोड़कर रखने का, वो बहुसंख्यक समाज पर वो दायित्व कहीं अधिक है। तो इस, इस, इस मान्यता में क्या प्रॉब्लम है? Congress की बा-, Congress की प्रॉब्लम बस इतनी है कि Congress का, आज की Congress का एक, एक ही मकसद है हिंदू समाज को विभाजित करना, और वो हर तरह से हमने देखा है। जब सनातन पर प्रहार होता है, डेंगू मलेरिया कहा जाता है, तो चुप्पी साधकर कॉन्स्पिरेसी ऑफ साइलेंस के जरिए rahul gandhi उसको प्रोत्साहित, प्रोत्साहन देते हैं। जब उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी से मात्र 100 किलोमीटर की दूरी पर मन्नापुरम में, मन्नापुरम पर एक जुलूस निकालती है आईयूएमएल, जिसमें कि, जिसमें नारे लगाए जाते हैं कि हिंदुओं को मंदिर के बाहर मारा जाएगा, तो वहां पर इनकरेज करते हैं कॉन्स्पिरेसी ऑफ साइलेंस से। जब वो विदेश जाते हैं तो सिखों को भड़काते हैं, कहते हैं कि आपको भारत में गुरुद्वारा नहीं। तो इस प्रकार की विभाजनकारी मानसिकता जिस पार्टी की आज हो, निश्चित रूप से हर वो ऑर्गेनाइजेशन जो देश को एकजुट रखना चाहे वो उस ऑर्गेनाइजेशन को अपना शत्रु मानेगी। लेकिन Congress को यह समझ में भी नहीं आता कि जो rss का विरोध इस प्रकार से rss से नफरत कर सकती है, वो rss से ही नहीं, वो देश से नफरत करती है। और आज Congress पार्टी, ये सत्य है कि देश को, देश के विरुद्ध वो सोचना शुरू कर दी और देश के विरुद्ध वो काम कर रही है। और मैं आपको तमाम इंस्टेंसेस बता सकता हूं, दो तीन इंस्टेंस मैंने आपको अभी बताए और भी कई सारे इंस्टेंसेस हैं।
तुहिन सिन्हा, लेकिन आप तो मान, आप सबको पता है, मतलब इस पे बहस की कोई गुंजाइश ही नहीं है। हिं-, हिंदू समाज में जाति व्यवस्था है, हमारा हिंदू समाज उस पर बंटा हुआ है, आज नहीं दशकों से, सेंचुरीज से, पता है आपको, सैकड़ों सालों से बटा हुआ है। आप जोड़ने की कोशिश तो करते हैं, लेकिन भेदभाव खत्म कहां हुआ?
नहीं, नहीं, तो इसीलिए तो
भेदभाव आज भी है, मानते हैं या नहीं मानते हैं आप?
नहीं, नहीं, तो भेदभाव खत्म नहीं हुआ, इसका मतलब हम कोशिश ना करें।
ऐसे में Congress पार्टी अगर कहती है नहीं पिछड़ों, दलितों, आदिवासियों, इन पर अन्याय हो रहा है, क्या, क्या गलत है फिर उसमें?
नहीं, इसका मतलब हम इसका नहीं, अगर आप देखें कितनी खूबसूरती से आज श्रद्धेय mohan bhagwat जी ने कहा कि वाल्मीकि पर्व जो है वो केवल वाल्मीकि समाज की बस्तियों में नहीं मनाना चाहिए, वो हर जगह मनाया जाना चाहिए। कितनी खूबसूरत बात है। अगर मान लीजिए कि भेदभाव समाप्त नहीं हुआ तो क्या हम भेदभाव समाप्त करने की जो कोशिश है उसी को छोड़ दें? Congress हिम्मत हार चुकी होगी, हमने हिम्मत नहीं हारा है। एक बार फिर जो है देश संगठित होगा, हिंदू समाज संगठित होगा, और जब हिंदू संगठ, समाज संगठित होता है तो उसका परिणाम Congress पार्टी ने 2014 और 2019 में देखा, और इसी बात से वो कांपते हैं, इसी बात से वो डरते हैं कि 2029 में एक बार हो गया तो पता नहीं क्या हालत होगी फिर Congress पार्टी।
तो आप हिंदू समाज को इसलिए एकत्रित करना चाहते हैं ताकि आप जीतते रहें चुनाव, आपको बहुमत मिलता रहे, बाकी बाकी विपक्ष हारता रहे।
नहीं नहीं, देखिए, जीत हम इसलिए जीतते हैं, हम इसलिए जीतते हैं ताकि देश, देश में एकता बनी रहे, ताकि देश आगे बढ़ते रहे। जो ताकतें आज, मैं आपको और इंस्टेंसेस गिना रहा हूं मानक जी, दो दो एमएलए हैं इनके तेलंगाना में।
नहीं नहीं नहीं, एक मिनट एक मिनट, नहीं नहीं नहीं, मेरे सवाल का जवाब नहीं हुआ। नहीं नहीं, तो ही मैं कह रहा था, मैं ये पूछ रहा था, आप इसीलिए एकजुट करना चाहते हैं ना हिंदू समाज को, क्योंकि एकजुट रहेगा तो हिंदू समाज आपको हिंदू के नाम पर वोट देगा, आपको ज्यादा वोट मिलेगा, जाति के नाम पर बटेगा तो अलग अलग रीजनल पार्टीज को देगा, Congress को भी देगा।
नहीं नहीं, मैं, मैं आपको, मैंने आपको कहा ना, नहीं नहीं, हम इसलिए नहीं नहीं, देखिए मानक जी, आज हम, आज हम इसलिए जीतना चाहते हैं क्योंकि भाजपा, भाजपा के नेतृत्व में जो सरकार रहेगी वही इस देश को सुरक्षित रख सकती है। मैं आपको और इंस्टेंसेस बता रहा था कि क्यों Congress पार्टी खतरनाक है। इनके दो एमएलए हैं तेलंगाना में, वसीम खान नहीं, आ, दो, दो एमएलए हैं जिन्होंने फतवा जारी किया था वसीम रिजवी के खिलाफ कि गला काट देंगे उनका।
नहीं नहीं, एक मिनट, एक मिनट, नहीं नहीं, एक मिनट, तो इन मैं फिर से पूछ रहा हूं, आपने फिर डॉज कर दिया।
क्यों? क्योंकि वसीम रिजवी जो है हिंदू, उसके खिलाफ क्या एक्शन लिया गया?
तो इन मैं फिर से पूछ रहा हूं, तो इन मैं फिर से पूछ रहा हूं, आप हिंदू समाज को एकजुट इसलिए करना चाहते हैं, आप पर आरोप बड़ा सीधा है, क्योंकि आप इसलिए एकजुट करना चाहते हैं कि हिंदू एक रहेगा, आप हिंदूवादी पार्टी हैं, खुलकर हिंदुओं की बात करते हैं, आपको वोट मिलेगा, आप जीतते रहेंगे।
हम इसलिए जीतना चाहते हैं क्योंकि, क्योंकि हमें पता है कि
जहां हिंदू जाति के आधार पर बटेगा, रीजनल पार्टी को भी देगा, Congress को भी देगा।
नहीं, नहीं, हमारे लिए जीतना इसलिए आवश्यक है ताकि, मानक जी मैं यही कह रहा हूं, मैं यही कह रहा हूं कि हमारे लिए जीतना आवश्यक है क्योंकि भाजपा के नेतृत्व में जो सरकार रहेगी वही इस देश को एकजुट रख सकती है।
बहुत बढ़िया, okay, all right, okay Surendra Rajput, एक सवाल और, और यह सवाल खुद प्रधानमंत्री ने हाल में उठाया था, सुरेंद्र राजपूत जवाब दीजिएगा।
इस वक्त, इस वक्त का विपक्ष जो है वो इतना खतरनाक है। मैं आपको कुछ और इंस्टेंसेस दिखा रहा था।
ये हिंदुओं की जाति तो आपको सारी जातियां पता है, मुसलमानों की जाति पर कभी नहीं बोलते, हिंदू समाज को क्यों बांटना चाहते हैं जाति के आधार पर, मुस्लिमों की जातियों के बारे में क्यों नहीं बोलते?
दो चीजें हैं, हिंदुओं को हमने नहीं बांटा जातियों के आधार पर, और हिंदुओं को जातियाँ खत्म करने के या उनके शमशान एक करने का काम या मंदिर को एक करने का काम rss ने, जनसंघ ने और भाजपा ने निन्यानवे साल में के लिए लिया था, वो आज तक क्यों नहीं कर पाए? क्यों नहीं आज तक rss का प्रमुख एक किसी दलित को बना पाए? ये कोई जवाब देगा? क्यों नहीं ये लोग भारतीय जनता पार्टी का प्रमुख कोई चुन पाए, किसी महिला को बना पाए? ये कोई जवाब देगा?
क्यों भारतीय जनता पार्टी ने मात्र एक दलित को अध्यक्ष बनाया और उसको भी एक लाख रुपए की घूस में अंदर कर दिया? और क्यों mohan bhagwat जी ने आरक्षण का विरोध किया? और क्यों भारतीय जनता पार्टी के जो पितृ संगठन है जनसंघ और rss ने क्या नाम संविधान का विरोध किया और तिरंगे को जलाया? ये कोई जवाब देगा? सच बात यह है मानक भाई कि हिंदू समाज की जो व्याप्त कुरीतियां हैं उनको अगर किसी ने दूर करने का, अस्पृश्यता को दूर करने का काम किया तो Congress ने किया। बीस निकाती प्रोग्राम में आरक्षण ला करके, आरक्षण को लाए तो इसीलिए तो सामाजिक भेदभाव कम हुआ ना। आज की डेट में दलित बाकी सब लोग एक साथ बैठते हैं, लेकिन संघ में और अब भारतीय जनता पार्टी में दलितों का कोई स्थान नहीं है, ये अपने आप में सच है।